राजौरी और पुंछ को अनंतनाग के साथ जोड़ना उसी डिक्सन और उसी kashmir, ग्रेटर मुस्लिम kashmir फार्मूला का हिस्सा है, जिसके चलते jammu संभाग के मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट्स को kashmir के मुस्लिम एक्सक्लूसिव एरियाज़ के साथ जोड़ने की कवायद ऑन विसाज की गई थी। कठुआ नॉर्थ में जो जोग्राफिकली एरियाज़ आने चाहिए, उसमें से कुछ स्ट्रेटेजिक एरियाज़ जहाँ पे जनसंख्या बहुत है, बड़े बड़ी पंचायतें हैं, उनको जानबूझ के कठुआ साउथ में रखा गया, जिसकी कोई तुक नहीं है। ये केवल मंशा उभर के भाजपा की सामने आई है कि jammu को kashmir का गुलाम बना के ही रखना है। और मैं गुलाम क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि भाजपा ने ही ये तय किया है कि 2011 के फ्रॉड और फर्ज सेंसस के आधार पर delimitation करवानी है।
Delimitation commission draft report अब सार्वजनिक हो चुकी है और एक चीज़ तो साफ हो चुकी है कि अब संसदीय सीट अनंतनाग राजौरी पुंछ जो जुड़ चुकी है उससे एक साफ क्लियर हो चुकी है। jammu स्टेट की अलग मांग करने वाले अब उस मांग को लेकर क्या सोचते हैं, इस विषय पर चर्चा के लिए मेरे साथ एकजुट jammu के चेयरमैन अंकुर शर्मा जी मौजूद है। अंकुर जी, जो एक इंप्रेशन आया है कि अब jammu स्टेट अलग नहीं हो सकती क्योंकि अब आधा हिस्सा तो अनंतनाग के साथ जुड़ गया, तो ऐसे में डोगरा स्वाभिमान संगठन हो गया, पैंथर्स पार्टी हो गया, या एकजुट jammu हो गया, इनकी सियासत अब किस मोड़ की तरफ मुड़ सकती है?
नहीं, अब अगर सपोज़ ये डिफाइनिंग चीज़ है जिसके आधार पर अभी कह सकते हैं कि भाजपा की या केंद्र सरकार की मंशा ऐसी आ गई है सामने कि वो jammu को अलग नहीं करेंगे, तो संघर्ष तो और तीव्र होगा और तेज़ होगा और बड़ा होगा और व्यापक होगा, और पूरे jammu संभाग की भावनाओं से इस तरीके से खेलना इन सरकारों को, इन पॉलिटिकल पार्टीज़ को बहुत महंगा पड़ेगा।
हम्म। एकजुट jammu क्या समझ रही है कि क्या jammu संभाग के हिस्सों को kashmir को दे दिया या kashmir का हिस्सा jammu में खींच लिया? क्योंकि पहले तो संसदीय सीट में jammu के डिवीज़न के हक में दो सीटें थी, kashmir के पास चार थी, अब तो लगभग ढाई ढाई हो चुकी है।
तो देखिए, बिल्कुल इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के नज़रिए से आप देखेंगे तो किसी भी तरीके की इंटरप्रिटेशन आप दे सकते हैं कि kashmir ले गया या jammu छीन गया, लेकिन आपको दूसरा इसे एक नेशनल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना पड़ेगा, एक स्ट्रेटेजिक अंडरस्टैंडिंग के मद्देनज़र रखते हुए इसे देखना पड़ेगा।
हम्म।
और वो क्या है? वो ये है कि देखिए, jammu संभाग को कमज़ोर कैसे करना है, jammu संभाग को कमज़ोर क्यों करना है।
हम्म।
There is a plan called as greater Muslim Kashmir.
Ji.
Dixon formula है, काठवारी फार्मूला है, वाजपेयी मुशर्रफ फार्मूला है, ये सारे फार्मूलाज हैं jammu kashmir का सोल्यूशन पाकिस्तान के साथ किस तरीके से किया जाएगा।
हम्म।
इस फार्मूला पे आने वाले कुछ दिनों में हम डिटेल्ड एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे ताकि समझ आ सके कि jammu संभाग के लोगों के भविष्य के साथ किस तरीके का खिलवाड़ किया जा रहा है।
जी।
मैं उस पर आ रहा हूँ। jammu, राजौरी और पुंछ को अनंतनाग के साथ जोड़ना उसी डिक्सन और उसी kashmir, ग्रेटर मुस्लिम kashmir फार्मूला का हिस्सा है, जिसके चलते jammu संभाग के मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट्स को kashmir के मुस्लिम एक्सक्लूसिव एरियाज़ के साथ जोड़ने की कवायद ऑन विसाज की गई थी ताकि इस्लामिक और मुस्लिम कंसोलिडेशन हो सके और jammu के अंदर मुस्लिम आइडेंटिटी पॉलिटिक्स खड़ी कर सक करके jammu को पॉलिटिकली डिसम्पावर किया जा सके ताकि jammu की से उतनी रहे ना, क्योंकि जो भी एरियाज़ उस साइड दिए गए हैं उनके रिजल्ट्स क्या रहेंगे, किन पॉलिटिकल पार्टीज़ को वोट्स होंगे, सीट्स में क्या होगा, वो for it is anybody's common man's knowledge कि उसमें क्या होना है। Ultimately nothing changes, but politically administratively जब आप उन एरियाज़ को जोड़ते हैं वहाँ पे, तो you are moving towards a plan जो अदरवाइज एंटी इंडिया है, अदरवाइज एंटी jammu है, अदरवाइज jammu के खिलाफ जो सबसे बड़ा षड्यंत्र है उसका एक हिस्सा है।
क्या क्या एकजुट jammu ये मानती है कि जो ये जो सिफारिशें आई हैं वो प्रो बीजेपी आइडियोलॉजी पे फोकस्ड है?
हाँ। नहीं देखिए, जहाँ तक रीऑर्गेनाइजेशन की बात है वहाँ पे कुछ ऐसे इंस्टांसेस मिले हैं जहाँ पे जेरीमेंडरिंग की गई है।
हम्म।
There is no doubt about it. For instance मैं कठुआ साउथ की अगर बात करूँ और कठुआ को तोड़ के दो नई या रीऑर्गेनाइज करके रीअलाइन कठुआ नॉर्थ और कठुआ साउथ, तो कठुआ नॉर्थ में जो जोग्राफिकली एरियाज आने चाहिए उसमें से कुछ स्ट्रेटेजिक एरियाज जहाँ पे जनसंख्या बहुत है, बड़े बड़ी पंचायतें हैं, उनको जानबूझ के कठुआ साउथ में रखा गया, जिसकी कोई तुक नहीं बनती।
जी। साउथ के।
मतलब आपका एडजॉइनिंग गांव जो है वो दूसरी कंस्टिट्यूंसी में है, आप अदरवाइज कनेक्टेड वहाँ पे हैं, जोग्राफिकल फीचर्स में भी क्लियर डिफाइनिंग लाइंस हैं, जैसे कंडी का क्षेत्र हो गया, अंदड़ का क्षेत्र हो गया, इस तरीके की सारी डिफाइनिंग लाइन। उसके बावजूद भी आपने कुछ एरियाज़ को यहाँ से यहाँ कर दिया, यहाँ से यहाँ कर दिया, यही देखते हुए कि किस तरीके से हमारे इलेक्टोरल गेन्स जो हैं वो सधेंगे। तो ऐसे इंस्टांसेस हैं। सुचेतगढ़ को ख़त्म किया गया, दोमाना दोमाना को ख़त्म किया गया।
बिल्कुल, जो गढ़ था बीजेपी का, जो गढ़ था बीजेपी का।
देखिए आप उसको गढ़ समझिए बीच बीजेपी का, लेकिन फार्मर्स एजिटेशन के बाद Jats are up in arms against them.
Okay.
Sikh population है जो probably with the creation of Jammu South probably अपने आप को डिसम्पावर्ड फील कर रही है।
हम्म।
तो आप उस दृष्टिकोण से भी देखिए, केवल ये नहीं है कि गढ़ था, गढ़ था एक समय पे, आज की क्या परिस्थिति है वो बेहतर जानते होंगे और उसी संदर्भ में प्रोबेबली डिसीजंस लिए।
हम्म।
लेकिन ये सब चीज़ें सिग्निफिकेंट नहीं है, इस तरीके की चेंजेस होती रहेंगी। किसी ना किसी पंचायत को, गांव को शिकायत रहेगी कि भाई मुझे आपने वहाँ डालना था, यहाँ डाल दिया। ठीक है, वो गलत है, उसका विरोध भी होना चाहिए, हम भी उन सबके समर्थन में खड़े हुए हैं। लेकिन जो नेशनल सिक्योरिटी पे बेयरिंग है वैसे फैसले आपने एक डेढ़ वर्ष पहले तय किया कि राजौरी पुंछ डोडा किश्तवाड़ को हम एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स क्रिएट करके kashmir के साथ जोड़ेंगे, वो क्या फैसला था? What guided you to take that decision? Vajpayee Musharraf formula, Dixon formula, greater Muslim Kashmir formula, जिसकी डायरेक्ट इम्प्लीकेशन jammu की पॉलिटिकल डिसएम्पावरमेंट और पॉलिटिकल भविष्य पे है। और इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो फैसले लिए गए हैं, ये इस तरीके से रीअलाइन करना कि डिक्सन फार्मूला सरंजाम हो, ये jammu kashmir में पाकिस्तान और पाकिस्तान की विचारधारा को मजबूत करने की दिशा में उठाया हुआ एक डिसाइसिव इफेक्टिव कदम है। It is dangerous from that point of view. एक डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस उक्त समय पे करके डिटेल्स हम देंगे कि डिक्सन फार्मूला और ये सब चीज़ें कैसे रिलेटेड और किस तरीके से ये देश को बेचने की प्रक्रिया में उठाया गया एक कदम है।
लास्ट क्वेश्चन है कि आफ्टर ये ऑर्गेनाइजेशन आपको लगता है ना कि jammu को अलग स्टेट बनाने की मांग और ज़्यादा मुश्किल होती नजर आ रही है?
नहीं देखिए, मांग मुश्किल नहीं है, मुझे लगता है कि इस तरीके की चीज़ों से मांग और ज़्यादा तेज़ होगी। ये ऐसा नहीं है कि उन्होंने एक डिसीजन से कुछ एरियाज़ को पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव तरीके से kashmir के साथ जोड़ दिया तो वो पार्लियामेंट में विधेयक ला के, बिल ला के jammu को अलग नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। अकॉर्डिंगली चीज़ें वैसे भी ठीक हो जाएंगी।
इससे भाजपा की मंशा सामने उभर के आ गई कि हम jammu को सेपरेट नहीं करना चाहते हैं। इससे डिमांड में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे कोई लीगल इम्पास नहीं बना, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस ऐसा नहीं बन गया है कि अब तो डेडलॉक सिचुएशन होगी, अब तो कुछ कर ही नहीं सकते, ऐसा नहीं है। हम्म। अभी भी सिंपल मेजोरिटी से आपको पार्लियामेंट में बिल पास करके jammu kashmir को रीऑर्गेनाइज करना है, वो आपके पास ताकत है। जब वो हो जाएगा तो डिलिमिटेशन अकॉर्डिंगली हो जाएगी। उसी रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में तो लिखना है ना कि जो पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसीज थी common between Jammu and Kashmir, उनकी डिलिमिटेशन की जाएगी, एक फ्रेश delimitation commission करके उसको प्रॉपरली डिलिमिट कर दिया जाएगा, उसमें कोई समस्या नहीं। ये केवल मंशा उभर के भाजपा की सामने आई है कि jammu को kashmir का गुलाम बना के ही रखना है। और मैं गुलाम क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि भाजपा ने ही ये तय किया है कि 2011 के फ्रॉड और फर्ज सेंसस के आधार पे डिलिमिटेशन करवानी है। लिखित में भी भाजपा ने दिया है delimitation commission को कि 2011 का सेंसस फ्रॉड और फज्ड है, और निर्णय भी लिया कि इसी फज्ड सेंसस पे करवाएंगे। क्यों? क्योंकि jammu के विरोध में है और jammu को kashmir का गुलाम रखने के लिए जो केंद्र की नीति है, kashmir के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है पिछले सत्तर का, सत्तर साल का, कि jammu सेकेंड ऑर्डर स्टेटस में रहेगा, jammu kashmir की कॉलोनी बन के रहेगा, उसे सारे अंजाम देने के लिए jammu के साथ ये विश्वासघात किया, तो चीज़ें आपके सामने।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो एक चीज़ साफ है कि kashmir बेस्ड पार्टी जितनी भी है वो जहां एक तरफ delimitation commission की इस ड्राफ्ट रिपोर्ट को प्रो बीजेपी मान रही है, वहीं पर jammu बेस्ड और jammu फोकस पार्टीज का ये भी मानना है कि इस तरह के फैसलों के बाद jammu को अलग स्टेट बनाने के लिए एक रिजेंटमेंट और प्रदर्शन को और ज़्यादा अग्रसर करने में उन्हें मदद मिलेगी। फिलहाल आप जुड़े रहिए views Today न्यूज़ के साथ।